आश्ठा विधानसबा में बिजली के लिए किसान हुआ परेशान सीहोर जिले के आश्ठा विधानसबा के ग्राम आननदपूरा में ट्रांसफर्म ना होने के कारण छात्र छात्राओं को पड़ाई करने में परेशानी ग्राम वासियों का आरोप है कि हमारे गाउं में ट्रांसफर्म नहीं है दो महीने हो चुके है और लाइनमेन का कहना है कि ग्राम वासि जुट बोल रहे हैं किसान का कहना है कि दो दिन के भीतर हमारे गाउं में ट्रांसफर्म नहीं लगा तो हम तेहसिल के सामने धर्ना प्रद लुए नहीं है यहां किसान अपने खेती में कैसे करें तो दूनिये मेरी बाज़ू इस यह फ्रक्राइब है यह जोती वाला है यह घर के लिए है यह कोई नहीं है हम घर में अंधेरे मेरे बच्चे बड़ाई से बारे सान हो रहे हैं इधर उदर से लेका आ रहा है लाइट दोरिया भेग रहे एक टांस्वर नीचे डलने दे नीडल पाए हैं की जगे यह उसी कारण है किया जल रहे ह हमने सिकाइट लगाई करी इस ट्रांफर की भी करी हमने और उसके बाद मेरे को बिल की भी करी तो बकायत 90 लाग रुप बता रहे हैं यह कुन से बात हुई अभी अभी देखने मारा था कि आपने जो यहां पर प्रिशान नहीं कर दो जब से सीम साब ने बिल माप करे हैं उ सब हो गए उसके बाद में भी उसके नब्य लाग रुप निकाल रहे हैं प्रिवाले क्या नाम क्या आपका सर आप किस पोस्टिप हो यहां पर लाइन यह पर यह ग्रामिट शेटर के कहना है कि जो लाइन में साब यहां से डीपी लेगा है पर डीपी यहां पता अभी कोई फर्ष्टियर पढ़ रहा है इनका जब एक्जाम अभी आने वाला है कोई पढ़ाई निकार इसका जमदार कॉन रहेगा तो सर आप यह बताईए इनका ट्रांसपर कब तक आजाएगा यहां पर तो दिन में कल कर बाद हो गए और कल कभी इनका ट्रांसपर नहीं हुआ